नमस्कार बच्चों, गुड इवनिंग, राधे राधे, राम राम सा। क्या हाल है आपके? बढ़िया होंगे और पढ़ाई भी अच्छी चल रही है आपकी। सेल अपनी कंप्लीट होने वाली है। मैंने आपको कल रेप्लिकेशन समझाया था। वैसे रेप्लिकेशन थोड़ा टेक्निकल टॉपिक है, बट मैंने दो बार इसलिए रिवाइज किया था, प्रयास किया था कि आपको समझ में आ जाए। फिर भी नहीं आए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दिया करो, मैं दूसरे दिन दोबारा से बता दूंगी आके। एक बार वापस से रिवाइज कर रही हूँ। रेप्लिकेशन में अपन ने क्या पढ़ा था, एक डीएनए से दो डीएनए बन गए थे। अब एक से दो डीएनए को बनने की जो प्रोसीडिंग है ना, ये बहुत सारे एंजाइम्स के द्वारा संपन्न होती है, जिसमें अपन ने एक एंजाइम पढ़ा था हेलिकेज। हेलिकेज एंजाइम क्या करता है, डीएनए के हाइड्रोजन बॉन्ड्स को तोड़ता है और दोनों लड़ियों को सेपरेट कर देता है। फिर उसमें वापस से कॉइलिंग नहीं हो, इसको रोकने का काम करता है टोपोआइसोमरेज या डीएनए गायरेज। डीएनए के दोनों स्ट्रैंड पर डीएनए अलग-अलग बनेगा। एक स्ट्रैंड पर तो सतत रूप से बनता है जिसको लीडिंग स्ट्रैंड बोलते हैं, एक पर खंडों के रूप में बनता है उसको लैगिंग स्ट्रैंड या पश्चगामी सूत्र कहते हैं। और उन खंडों का नाम क्या है, ओकाजाकी खंड। खंडों को जोड़ने का काम कौन करता है, डीएनए लाइगेज। हमेशा ध्यान रखना, लाइगेज एंजाइम डीएनए को जोड़ने का काम करता है। कहीं पर भी डीएनए को जोड़ना हो डीएनए लाइगेज एंजाइम काम आएगा। और लाइगेज ने ओकाजाकी खंडों को जोड़ दिया था। फिर मैंने आपको लास्ट में ये बताया था कि तोड़ने वाले एंजाइम भी होते हैं, डीएनए को कट करने की भी। तो अरे भाई, जैसे मान लो आपने कोई कपड़ा सिला है या कोई भी काम किया है और उसमें कोई भी उकचूक हो गई तो उसको हटसाई भी तो किया जा सकता है ना। जैसे मैंने कोई बात लिखी है और कुछ लिखने में मिस्टेक हो गई तो यहाँ पर ऑप्शन होता है इरेजर का, पेन से अपन कॉपी में कुछ पे कट कर देते हैं थोड़ा सा। तो वैसे ही यदि डीएनए को बनाने के दौरान कोई भी छोटी मोटी गलती हुई है, कोई भी नाइट्रोजनी क्षारक इधर उधर ऐड हो गया है, तो उसको कट करने के लिए भी एंजाइम होते हैं। और तोड़ने वाले एंजाइम होते हैं, एक तो एंडोन्यूक्लिएज और एक होता है एक्सोन्यूक्लिएज। एंडोन्यूक्लिएज और एक एक्सोन्यूक्लिएज। एंडो मतलब अंदर, हमेशा ध्यान रखना, एंडो वर्ड अंदर के लिए, एंडोस्कोपी आंतरिक अंगों की जांच। बायोलॉजी में तो सारा वर्ड्स पे ही आएगा ना, ये वर्ड्स का मीनिंग आना चाहिए आपको। एंडो मतलब अंदर, एंडोन्यूक्लिएज जो डीएनए को अंदर से कट करता है। एक्सो, एक्सो मतलब बाहर, जैसे एक्सोक्राइन ग्लैंड्स होती है ना, बाहर की तरफ अपने फ्लूइड्स को सिक्रेट करने वाली, तो एक्सो मतलब बाहर। तो एक्सोन्यूक्लिएज जो डीएनए को कहाँ से काटता है, बाहर से, मतलब बाहर का मतलब सिरों से काटता है ना, बाहर वाली साइड से कट करता है। एंडोन्यूक्लिएज है जो डीएनए को बीच में से कट करता है। एक्सो मतलब बाहर, तो डीएनए को सिरों से कट करता है। समझ गए? तो यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, एंडोन्यूक्लिएज डीएनए को बीच में से कट करता है, बीच में कहीं पर भी कोई भी दिक्कत हुई है बनाते समय, नाइट्रोजनी क्षारक गलत जुड़ गया है, कोई फॉस्फेट समूह या कोई शुगर, तो उसको बीच में से कट करने का काम एंडोन्यूक्लिएज। एक एक्सोन्यूक्लिएज है जो डीएनए को कहाँ से कट करता है? एक्सोन्यूक्लिएज डीएनए को सिरों से कट करता है, सिरों पर से कट करता है एक्सोन्यूक्लिएज। समझ गए? इसके बाद में एक आता है बहुत एक इंपॉर्टेंट है, ये तो बहुत ज्यादा एग्जाम में आया हुआ है, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज हिंदी में बोलते हैं सीमाकारी प्रतिबंधित एंजाइम। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज डीएनए को कहाँ से काटता है? ये स्पेसिफिक साइट से कट करता है, डीएनए को विशिष्ट स्थानों से काटता है, विशिष्ट स्थानों से काटता है, स्पेसिफिक साइट से कट करता है, इसलिए इसको बोलते हैं डीएनए। ये एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, निम्न में से डीएनए का चाकू या डीएनए की कैंची कौन सी है? आंसर में क्या आएगा? रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज को ही क्या कहते हैं? डीएनए का चाकू या डीएनए की कैंची। समझ गए? एंडोन्यूक्लिएज बीच में से कट करता है, एक्सोन्यूक्लिएज डीएनए को सिरों पे से कट करता है, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज डीएनए को विशिष्ट स्थानों से काटता है, स्पेसिफिक साइट से कट करता है, इसलिए इसको डीएनए का चाकू या फिर डीएनए की क्या कहते हैं? कैंची। तो ये डीएनए को कट करने वाले एंजाइम हैं और जोड़ने वाले कौन से हैं? लाइगेज। कल मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट को किसने डिस्कवर किया है, और विजेता ने बिल्कुल राइट आंसर लिखा था, डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट को डिस्कवर किया है कॉर्नबर्ग ने, बिल्कुल सही आंसर लिखा था कॉर्नबर्ग ने ही। एक और क्वेश्चन था कॉर्नबर्ग का, डीएनए का कृत्रिम संश्लेषण ई कोलाई बैक्टीरिया की हेल्प से डीएनए का कृत्रिम संश्लेषण भी किसने किया था? कॉर्नबर्ग ने ही किया था। और डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट एंजाइम को डिस्कवर भी किसने किया था? कॉर्नबर्ग ने। इतना आप समझ गए? तो कल वाले क्वेश्चन का आंसर है ये। अब देखो, मैंने आपको ये बताया था केंद्रीय सिद्धांत में डीएनए से क्या बनता है? आरएनए। आरएनए से क्या बनती है? प्रोटीन। तो अभी अपन ने डीएनए पढ़ा है, इसके बाद में अब अपन क्या पढ़ रहे हैं? आरएनए। आरएनए की नॉर्मल स्ट्रक्चर में आपको बता चुकी हूं कि इसमें डीऑक्सी सॉरी राइबोज शुगर होती है, पांच कार्बन वाली शर्करा है। इवोल्यूशन के दौरान आरएनए पहले इवॉल्व हुआ, जिससे फिर बाद में डीएनए बना, ये सारा मैं आपको बता चुकी हूं। इसमें नाइट्रोजनी क्षारक कौन से होते हैं ये भी मैंने आपको बता दिया है। देखो, अपने अंदर आनुवांशिक पदार्थ कौन होता है? आपके मेरे अंदर एनिमल्स में आनुवांशिक पदार्थ जेनेटिक मटेरियल है डीएनए।
डीएनए नहीं है ऑप्शन में तो पहला आंसर जीन आएगा, ये मैंने आपको बताया भी था एक दिन। जीन क्योंकि डीएनए का ही एक छोटा खंड है, तो पहला आंसर जीन, जीन आंसर में नहीं मिलेगा तो फिर आंसर में कौन आता है? डीएनए। लेकिन देखो है ना, कुछ प्लांट्स, प्लांट्स में ज्यादातर में आनुवांशिक पदार्थ कौन होता है? आरएनए। अपने अंदर आरएनए है लेकिन अपने अंदर आनुवांशिक पदार्थ नहीं है, और कोई काम करता है, आनुवांशिक पदार्थ का काम नहीं करता है। लेकिन बहुत सारे प्लांट्स के अंदर आरएनए आनुवांशिक पदार्थ के रूप में भी काम करता है। तो आरएनए एक आनुवांशिक पदार्थ के रूप में काम करता है, ये भी कुछ साइंटिस्ट ने बताया था। उनका नाम बताओ एक बार आप मुझे। देखो, आरएनए आनुवांशिक पदार्थ के रूप में काम करता है, इसके लिए काम किया था फ्रैंकलिन कॉनरेड, फ्रैंकलिन कॉनरेड व फ्रैंकलिन कॉनरेड व इसके साथ था स्टेनले। ये फ्रैंकलिन कॉनरेड और स्टनले नामक, फ्रैंकलिन कॉनरेड और स्टनले नामक साइंटिस्ट ने ये काम बताया था कि आरएनए क्या होता है, आनुवांशिक पदार्थ। और इन्होंने किस पे काम किया था? इन्होंने टीएमवी पर काम किया था। और फुल फॉर्म ऑफ टीएमवी क्या है? टोबैको मोजेक वायरस। टीएमवी की फुल फॉर्म क्या है? टोबैको मोजेक वायरस। और ये टोबैको मोजेक वायरस, टोबैको का मतलब तंबाकू, तंबाकू की पत्तियों में मोजेक रोग फैलाता है। मोजेक मतलब चितकबरापन। तो टीएमवी एक वायरस है, टोबैको मोजेक वायरस, जो तंबाकू की पत्तियों में चितकबरापन फैलाता है। और इन्होंने इस टीएमवी पर काम करते हुए बताया था कि इनके अंदर आनुवांशिक पदार्थ कौन होता है? आरएनए। और जो टीएमवी होता है ना, इसका आनुवांशिक पदार्थ होता है सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, एक रज्जु की आरएनए। और आरएनए वैसे मेनली सिंगल स्ट्रैंडेड ही होता है। जैसे मैंने आपको कल बताया था कि डीएनए तो डबल स्ट्रैंडेड है, और डीएनए का द्विकुंडलित मॉडल किसने दिया है? वॉटसन एंड क्रिक ने। लेकिन आरएनए जनरली सिंगल स्ट्रैंडेड ही होता है। कुछ एक दो एक्सेप्शन है जिनके अंदर आरएनए डबल स्ट्रैंडेड होता है। और इस टोबैको मोजेक वायरस में भी सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, एक रज्जु की आरएनए पाया जाता है। मतलब उसमें एक ही कुंडल होता है ना, जैसे डीएनए तो अपन ने ऐसे बनाया था दो कुंडल वाला, इतना समझ गए हो आप? वापस सुन लो, आरएनए भी आनुवांशिक पदार्थ के रूप में काम करता है, ये बताया था फ्रैंकलिन कॉनरेड और स्टनले नामक साइंटिस्ट ने टोबैको मोजेक वायरस पर काम करते हुए। ये टोबैको मोजेक वायरस तंबाकू की पत्तियों में चितकबरापन फैलाता है और इस टोबैको मोजेक वायरस के अंदर कैसा आरएनए होता है? एक सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए पाया जाता है। इतना समझ गए? अब देखो, इसका मतलब तो ये हो गया कि आरएनए भी दो प्रकार का होता है। कुछ जीवों में तो आरएनए आनुवांशिक पदार्थ के रूप में काम करता है, कुछ में आनुवांशिक पदार्थ के रूप में काम नहीं करता है। तो ऐसे करके आरएनए के भी कितने टाइप्स हो जाएंगे? दो। तो आरएनए के अपन दो भाग कर रहे हैं, कौन कौन से कर रहे हैं? एक तो मैं लिख रही हूँ जेनेटिक आरएनए और एक मैं लिख रही हूँ नॉन जेनेटिक आरएनए। जेनेटिक आनुवांशिक आरएनए, नॉन जेनेटिक अनानुवांशिक आरएनए। जेनेटिक आरएनए क्या होता है? जो आनुवांशिक पदार्थ के, आप लिख लेना, मैं बोल रही हूँ डेफिनेशन। जेनेटिक आरएनए क्या होगा? जो आनुवांशिक पदार्थ के रूप में काम करेगा। नॉन जेनेटिक आरएनए क्या होगा? जो आनुवांशिक पदार्थ के रूप में कार्य नहीं करेगा, आनुवांशिक पदार्थ के रूप में काम नहीं करेगा, और ये आनुवांशिक पदार्थ के रूप में काम करेगा। आनुवांशिक पदार्थ के रूप में काम करता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको अभी बताया था ना, टीएमवी के अंदर सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है। और नॉन जेनेटिक आरएनए तीन प्रकार के होते हैं, एक तो एमआरएनए, एक होता है टीआरएनए और एक होता है आरआरएनए। समझ गए? तो नॉन जेनेटिक आरएनए अपने अंदर होता है जो अभी अपन पढ़ेंगे, और इसके तीन टाइप हो गए, और भी होते हैं, जैसे मैंने आपको हेटेरोजीनस आरएनए बताया था ना कल, आरएनए प्रसंस्करण से पहले हेटेरोजीनस आरएनए बनता है, फिर उसी से ही आरएनए प्रोसेसिंग के द्वारा एमआरएनए या मैसेंजर आरएनए बना था। लेकिन आप जनरल तीन ध्यान रख लो, messenger RNA, transfer RNA, ribosomal RNA. और ये अपने अंदर तो आनुवांशिक पदार्थ का काम करते नहीं हैं, इसलिए इनको क्या बोलते हैं? नॉन जेनेटिक आरएनए कहते हैं। इतना आप समझ गए? अब देखो, मैं आरएनए के तीनों टाइप्स लिख रही हूँ यहाँ पर, तो इनके बारे में अपन पढ़ेंगे। फर्स्ट तो अपन पढ़ रहे हैं मैसेंजर आरएनए, सेकंड अपन पढ़ेंगे ट्रांसफर आरएनए, और थर्ड अपन पढ़ेंगे आरआरएनए या राइबोसोमल आरएनए। देखो एमआरएनए, टीआरएनए, आरआरएनए, ये है मैसेंजर। मैसेंजर क्या होता है? फेसबुक पे नहीं है क्या मैसेंजर? मैसेंजर का काम क्या है? मैसेज पहुंचाना। तो ये मैसेंजर आरएनए होता है संदेशवाहक आरएनए, ये तो है संदेशवाहक आरएनए। टीआरएनए होता है ट्रांसफर या स्थानांतरणशील आरएनए, ट्रांसफर या स्थानांतरणशील आरएनए।
आर आरएनए होता है राइबोसोमल आरएनए, आर आरएनए होता है राइबोसोमल आरएनए। देखो तो मैसेंजर आरएनए या संदेशवाहक आरएनए, ट्रांसफर आरएनए या स्थानांतरणशील आरएनए, या आरआरएनए होता है राइबोसोमल आरएनए। ये टोटल आरएनए का 80% होता है, टोटल आरएनए का 80%। ये टोटल आरएनए का 10 से 15%, मैसेंजर आरएनए है जो टोटल आरएनए का 10 से 15%। ट्रांसफर आरएनए लगभग 5% के आसपास होता है, इतना ही इसका परसेंट बचा भी है, 5 से 10 लिखा है मैंने। अब देखो इनका कार्य लिखते हैं अपन तीनों का, मैसेंजर आरएनए का काम, ट्रांसफर आरएनए का काम और राइबोसोमल आरएनए का कार्य। जैसे इनके नाम हैं वैसे ही इनके क्या होते हैं काम, इनके नाम के अनुसार ही इनके काम हैं। राइबोसोमल आरएनए क्या करता है? राइबोसोम का निर्माण करता है। राइबोसोमल आरएनए राइबोसोम का निर्माण करेगा, जैसा नाम वैसा काम। ये राइबोसोमल आरएनए है जो राइबोसोम का निर्माण करता है। राइबोसोमल आरएनए सबसे स्थायी प्रकार का आरएनए होता है। राइबोसोमल आरएनए सबसे स्थायी प्रकार का आरएनए है और लिख देते हैं यहाँ पर अपन सबसे स्थायी प्रकार का आरएनए, और इसका आकार भी सबसे बड़ा होता है। स्थायी प्रकार का आरएनए है, इसका जीवन काल भी ज्यादा होता है। यहाँ पे लिख देती हूँ, इसका जीवन काल लंबा, जीवन काल ज्यादा। जैसे अपना भी तो जीवन काल दिया है ना भगवान ने 100 साल तक, अब 100 साल तो अपना मैक्सिमम है, वो उससे तो कम ही रहता है ना। तो इनके सबके जीवन काल होते हैं, जिसमें से सबसे ज्यादा जीवन काल लंबा होता है आरआरएनए का। मैसेंजर आरएनए का जीवन काल कम होता है, मैसेंजर आरएनए का जीवन काल कम, इसीलिए ये अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है। मैसेंजर आरएनए का जीवन काल कम होता है, फटाफट से बनेगा, अपना काम करेगा, वापस नष्ट हो जाएगा। ट्रांसफर आरएनए होता है सबसे छोटा आरएनए, ट्रांसफर आरएनए सबसे छोटा आरएनए, और ये एक सॉल्यूबल आरएनए होता है, घुलनशील आरएनए। ट्रांसफर आरएनए सबसे छोटा आरएनए होता है, एक घुलनशील या सॉल्यूबल आरएनए होता है। समझ गए? ये तो इनकी नॉर्मल लिखे हैं, अभी इन दोनों के फंक्शंस पढ़ेंगे अभी। देखो राइबोसोमल आरएनए का जीवन काल सबसे लंबा, सबसे स्थायी प्रकार का आरएनए होता है। ट्रांसफर आरएनए सबसे छोटा आरएनए है और ये सॉल्यूबल घुलनशील आरएनए मतलब कोशिका द्रव्य में घुलनशील अवस्था में रहता है। मैसेंजर आरएनए का जीवन काल सबसे कम होता है, तो ये अपने आप को बचाने के लिए कैपिंग करता है, कैप के द्वारा अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है। अब मेरी बात सुनो, मैंने आपको ऐसे बताया था क्या, जब सेल पढ़ाई थी और आप अगर साथ के साथ रिवाइज कर रहे होंगे तो आपको ध्यान होगा, ये इसे अपन ने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बनाई थी और इसकी एक साइड पर अपन ने क्या बनाए थे? राइबोसोम। इसकी एक साइड पर अपन ने क्या बनाए थे? राइबोसोम। और मैंने आपको राइबोसोम का फंक्शन भी बताया था ना, राइबोसोम का काम क्या होता है? प्रोटीन निर्माण करना। राइबोसोम का काम क्या है? प्रोटीन निर्माण करना। मतलब राइबोसोम प्रोटीन बनाने का काम करते हैं। अब आप केंद्रीय सिद्धांत याद करो, मैंने आपको ऐसे बताया था, डीएनए से क्या बनता है? आरएनए। आरएनए से क्या बनती है? प्रोटीन। यही बताया था ना केंद्रीय सिद्धांत में, डीएनए से आरएनए, आरएनए से क्या बनती है? प्रोटीन। अब मेरी बात सुनो, ये दो चीजें लिखी है अपन ने, राइबोसोम का काम भी प्रोटीन निर्माण करना और आरएनए से मैंने बताया था कि आरएनए से भी क्या बनती है? प्रोटीन। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आना चाहिए कि प्रोटीन बना कौन रहा है वास्तव में, राइबोसोम प्रोटीन बनाता है या आरएनए प्रोटीन बनाता है? देखो, प्रोटीन बनाने का मेन काम किसका होता है? राइबोसोम का। आरएनए इसकी प्रोटीन बनाने में केवल क्या करता है? हेल्प। समझ गए क्या? आरएनए ओनली हेल्प करने का काम करता है। प्रोटीन बनाने का मेन काम तो राइबोसोम का होता है। जैसे घर पे खाना बनाने का मेन काम किसका होता है? माँ का। लेकिन आप सब हेल्प तो करते हो ना, कोई क्या चीज लेके आएगा, कोई मार्केट से क्या लेके आएगा, तभी तो खाना बन पाएगा ना। तो प्रोटीन बनाने का मेन काम राइबोसोम का है। आरएनए इसकी प्रोटीन बनाने में क्या करते हैं? हेल्प। हेल्प कैसे करते हैं वो देख लो आप। देखो, मैंने आपको ऐसे बताया था कि कोशिका के अंदर कौन होता है? केंद्रक। केंद्रक के अंदर कौन होते हैं? गुणसूत्र। गुणसूत्र पर रेखाओं के रूप में कौन होते हैं? जीन। जीन किसके बने होते हैं? डीएनए के। डीएनए से क्या बनता है? आरएनए। इससे दो प्रकार के आरएनए बनेंगे, एक तो मैसेंजर आरएनए और एक ट्रांसफर आरएनए। मैंने आपको अभी तक एक हजार बार बताया है कि राइबोसोमल आरएनए केंद्रिका में बनता है। क्वेश्चन आया हुआ है फर्स्ट ग्रेड के अंदर, वो भी केंद्रिका के अंदर आर आरएनए या राइबोसोमल आरएनए बनता है। इस डीएनए ने दो प्रकार के आरएनए बनाए हैं, मैसेंजर आरएनए, ट्रांसफर आरएनए, दोनों बन गए। अब मेरी बात सुनो, मैंने आपको केंद्रीय सिद्धांत में ऐसे बताया था, डीएनए से क्या बनता है? आरएनए। डीएनए से आरएनए के बनने को अपन ने क्या नाम दिया था? ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन या अनुलेखन नाम दिया था। एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे पूछेंगे, ट्रांसक्रिप्शन कहाँ होता है?
ट्रांसलेशन कहाँ होता है? ऑप्शन तो अपने पास दो ही हैं, या तो केंद्रक द्रव्य में या फिर कोशिका द्रव्य में, दो ही ऑप्शन है ना भाई। अब देखो डीएनए से बनता है आरएनए, डीएनए से आरएनए के बनने को क्या कहते हैं? ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन हमेशा कहाँ होता है? केंद्रक द्रव्य में होता है। ये आप लिख लेना, केंद्रीय सिद्धांत लिखा था वहां पे, मैंने इसलिए नहीं बताया था क्योंकि वहां पे आप, आप इतना जानते नहीं थे ना आरएनए वगैरह के बारे में। तो डीएनए ने जो दो आरएनए बनाए हैं ना, ये केंद्रक द्रव्य में बनाए हैं। तो ट्रांसक्रिप्शन हमेशा केंद्रक द्रव्य में होता है, कॉपी में नोट कर लेना। इसके बाद में सुनो इधर, ये दोनों आरएनए निकलकर बाहर आ गए भाई, केंद्रक में तो वैसे ही जगह नहीं बची थी, दोनों बाहर आ जाते हैं, ऐसे कोशिका द्रव्य है ही, इसमें डोलते रहते हैं इधर उधर। इनको कहीं से सूचना लग जाती है कि राइबोसोम ने प्रोटीन बनाने की क्या लगाई है, फैक्ट्री। दोनों भागे भागे पहुंचते हैं कि हमने सुना है आपने प्रोटीन बनाने की फैक्ट्री लगाई है। राइबोसोम कहता है मैंने तो पता नहीं क्या क्या लगाया, तुम तो तुम्हारी समस्या बताओ, तुम्हें क्या दिक्कत है। तो दोनों आके बोलते हैं कि भाई ये तो है मैसेंजर आरएनए और ये ट्रांसफर आरएनए। दोनों कहते हैं कि हम तो ऐसे फ्री डोल रहे थे, वैकेंसी आती तब तो हम पढ़ते नहीं है, अब कोई काम नहीं है, अगर तुम्हारी फैक्ट्री में कोई काम मिल जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। तो राइबोसोम भी सोचता है कि भाई अपने को वर्कर्स तो चाहिए ना, अच्छा है ना खुद ही आ गए तो बहुत अच्छी बात है, थोड़े बहुत पैसे और कम देने पड़ेंगे। <laughs> तो दोनों से बुलाता है, दोनों से नाम पते पूछता है कि आधार कार्ड दो भाई तुम्हारा। आजकल अपन कहीं भी जाते हैं तो क्या होता है, आधार कार्ड ही तो मांगते हैं ना। मकान मालिक क्या कहता है तुमसे, आधार कार्ड की फोटोकॉपी दे दे पहले ही, उससे पता लग जाता है आदमी का पूरा खाखा। तो इनसे पूछता है नाम पते बताओ अपने। ये कहता है मेरा नाम है मैसेंजर आरएनए, ये कहता है मेरा नाम है ट्रांसफर आरएनए, संदेशवाहक आरएनए, स्थानांतरणशील आरएनए। राइबोसोम कहता है कि भाई ठीक है, जैसे तुम्हारे नाम है वैसे ही तुम्हें क्या दे दिए जाते हैं, काम। तो ये ट्रांसफर आरएनए का तो स्थानांतरण ट्रांसफर करने का काम है ना, तो इससे कहता है कि भाई तू कोशिका द्रव्य में घूम, इसमें पूरे में घुमाकर, और जहां भी तुझे एमिनो एसिड्स मिले ना, अमीनो अम्ल, एमिनो एसिड्स मिले, उनको पकड़ के मेरे पास ले आना। अब अमीनो एसिड्स को क्यों मंगवा रहा है ये? इसने फैक्ट्री किसकी लगाई है? प्रोटीन बनाने की। प्रोटीन किसकी बनी होती है? एमिनो अम्ल की, एमिनो एसिड्स की बनी होती है ना प्रोटीन। तो भाई क्वेश्चन आता है एग्जाम में, प्रोटीन किसकी बहुलक होती है? एमिनो एसिड्स की बहुलक होती है। यहाँ पे नहीं लिखा रही हूँ क्योंकि फूड में प्रोटीन तो एक अलग से चैप्टर आएगा ना, वहां पे लिखेंगे। 20 प्रकार के अमीनो अम्ल मिलकर के एक प्रोटीन का निर्माण करते हैं। जैसे माँ ने घर में खाना बनाना शुरू किया तो पहले आवश्यकता किसकी बने, रोटी बनाने लगेगी तो पहले आवश्यकता आटे की, क्योंकि रोटी किसकी बनी होती है, आटे की बनी होती है ना। तो वैसे ही इसने प्रोटीन बनाने की फैक्ट्री लगाई है, तो पहली आवश्यकता किसकी है, अमीनो अम्ल की। तो ये ट्रांसफर आरएनए से बोलता है कि इसमें सब जगह घूम, जहां भी अमीनो अम्ल मिले उसको पकड़ के ले आना मेरे पास में। तो ठीक है भाई, ट्रांसफर आरएनए पहुंच जाता है अपने काम पे, भागता है, दौड़ता है, फिरता है, जहां भी अमीनो अम्ल मिलते हैं पकड़ पकड़ के इसको ला देता है। इसका काम खत्म हो गया। अब बचता है मैसेंजर आरएनए। अभी लिख देंगे अपन, आपको समझ में आ गया होगा मैंने इसका काम क्या बताया है। अब मैसेंजर आरएनए बचता है। मैसेंजर आरएनए कहता है इसको तो काम बता दिया, आप थोड़ा बहुत मुझे भी तो बता दो, मैं भी ऐसे फ्री डोल रहा हूँ। तो मैसेंजर आरएनए से बोलता है कि तू ऐसा कर, इसके बीचों बीच में पहुंच जाना, वहां पे तुझे कौन बैठा हुआ मिलेगा, डीएनए। उसको जाके मेरा नाम बोल देना कि भाई उस फलाना ने भेजा है और जो आपसे सूचना मंगवाई है, मैसेज मंगवाया है, वो मुझे दे दो, मेरा काम है उसके पास मैसेज पहुंचाने का। गांव से नहीं नहीं लेके आते हो रिकमेंड की फलाने का जानकार हूँ, इसमें कम कर दो, इसमें कम कर दो। वैसे मैसेंजर आरएनए पहुंच जाता है कि भाई ये राइबोसोम ने बोला था कि मेरा नाम ले देना, जो भी सूचना हो वो मुझे दे दो। लेकिन राइबोसोम इसको पहले ही बोलता है तेरा काम ओनली सूचना लाने का है, बीच में पढ़ने का नहीं है। जैसे डाकिया नहीं आता था पहले, डाकिए का काम क्या था, लेटर पहुंचाना था ना, लेटर को पढ़ना थोड़ी था बीच में, उसका काम अपने जो भी पोस्ट आ रही है उसको घर तक पहुंचाने का काम था। तो मैसेंजर आरएनए का भी सेम वैसा ही काम था, लेकिन इसको राइबोसोम ने मना कर दिया था ना कि सूचना को पढ़ना मत। तो अब इसके पेट में ज़्यादा दर्द था कि भाई ये ऐसी क्या बात करते हैं जो मुझे मना कर दिया कि सूचना को पढ़ना मत। अपनी आदत होती है ना, जिस काम को करने के लिए मना करते हैं उसको अपन ज़्यादा करेंगे। जैसे आप किसी से मिलने गए ना और फोन पे लॉक लगा रखा है तो फिर तो दिमाग में सौ परसेंट आएगा कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, और गड़बड़ है फिर भी लॉक नहीं लगाया और ऐसे दे दिया तो पता है हो सकता है सामने वाला चेक ही नहीं करे फिर तो। तो सेम ऐसा ही इसके साथ हो रहा था। ऐसे तो ये पता नहीं देखता कि नहीं देखता, इसको क्या मतलब था देखने का, इसको अपने काम से मतलब था ना। लेकिन इसको मना किया कि भाई तू सूचना को पढ़ना मत, तो अब तो पड़ेगा ही फिर तो जानबूझ के। तो फिर मैसेंजर आरएनए सूचना को देखता है साइड में जाके, लेकिन इसको कुछ भी समझ में नहीं आता है क्योंकि ये दोनों पहले से ही होशियार थे, इनको पता था ना बीच में गड़बड़ हो सकती है। तो दोनों ही कैसे बात करते थे कोड वर्ड में। जैसे घर पे रहते हो ना आप, घर वालों के सामने कोई फोन आ जाता है तो ऐसे आंसर, हाँ हाँ यार कल आऊंगा, तो ऐसे बात करते हो ना, <laughs> वैसे ही ये भी आपस में कोड वर्ड में बात करते थे। तो इसका मतलब मैसेंजर आरएनए का काम क्या था, डीएनए से कोड के रूप में सूचनाएं कहाँ पहुंचाना, राइबोसोम तक पहुंचाना। कोड क्या होते हैं वो मैं आपको अभी बताऊंगी, इनके काम समझ में आ गए होंगे तुम्हें। तो देखो अपन इनके काम लिख देते हैं।
मैसेंजर आरएनए ने तो काम क्या किया, वही अपने तीन कॉलम चल रहे थे, messenger RNA, transfer RNA, ribosomal RNA. Messenger RNA ने तो काम क्या किया, डीएनए से कोड के रूप में, डीएनए से कोड के रूप में सूचनाओं को, सूचना को डीएनए से कोड के रूप में जो भी मैसेज लेके आया था, सूचना को कहां पर पहुंचाना, राइबोसोम तक पहुंचाना। ऐसे पूछते हैं एग्जाम में, निम्न में से कौन से आरएनए का जीवन काल सबसे कम होता है? मैसेंजर आरएनए का जीवन काल सबसे कम होता है। कौन सा आरएनए सॉल्यूबल आरएनए होता है? कोशिका द्रव्य में घुलनशील रहता है, ट्रांसफर आरएनए सॉल्यूबल आरएनए होता है। कौन सा आरएनए है जो केंद्रिका में बनता है? तो आर आरएनए है जो केंद्रिका में बनता है। ये तो समझ गए, ये डीएनए से कोड के रूप में सूचनाएं लेके आया था। ट्रांसफर आरएनए ने क्या किया था? ट्रांसफर आरएनए ने क्या किया था? एमिनो एसिड्स का ट्रांसफर किया था। कहां से कहां पर? कोशिका द्रव्य से राइबोसोम तक, कोशिका द्रव्य से राइबोसोम तक। किसका ट्रांसफर किया था? तो एमिनो अम्ल का, एमिनो एसिड्स का ट्रांसफर किया था, अमीनो अम्ल का ट्रांसफर कोशिका द्रव्य से राइबोसोम तक। राइबोसोम को अमीनो अम्ल क्यों चाहिए? तो ये प्रोटीन बना रहा है भाई, और प्रोटीन किसकी बनी होती है? एमिनो एसिड्स की बनी होती है, इसलिए ये एमिनो एसिड्स मंगवा रहा है। ये सूचना क्यों मंगवाई है? डीएनए ही कोशिका का मास्टर मॉलिक्यूल होता है, सेल का मास्टर मॉलिक्यूल डीएनए। डीएनए डायरेक्शन देता है, उसी के अकॉर्डिंग राइबोसोम प्रोटीन बनाता है। डीएनए ने अपने कोड में भेजा है, स्टार्ट करना है प्रोटीन बनाना, तो राइबोसोम प्रोटीन बनाना स्टार्ट कर देगा। डीएनए बोलेगा कि प्रोटीन बनाना बंद करना है, स्टॉप कोड भेजेगा, तो राइबोसोम प्रोटीन बनाना स्टॉप कर देगा। समझ गए? फिर एक और क्वेश्चन आता है, ट्रांसफर आरएनए की संरचना के लिए एक मॉडल दिया गया था। ट्रांसफर आरएनए की स्ट्रक्चर के लिए एक मॉडल दिया गया और इस मॉडल का नाम है clover leaf model. Transfer RNA की संरचना के लिए एक मॉडल दिया गया जिसका नाम है क्लोवर लीफ मॉडल। क्लोवर मतलब होता है लौंग, तो लौंग की पत्ती के समान इसकी स्ट्रक्चर बताई गई है, तो ये मॉडल है क्लोवर लीफ मॉडल। सबसे लंबा जीवन काल राइबोसोमल आरएनए का, सबसे स्थायी प्रकार का आरएनए भी राइबोसोमल आरएनए, केंद्रिका में बनने वाला आरएनए भी ribosomal RNA, clover leaf model, transfer RNA, code के रूप में सूचनाएं लाने वाला मैसेंजर आरएनए, एमिनो एसिड्स को लाने वाला ट्रांसफर आरएनए। इतना आप समझ गए। अब देखो इसके बाद में मैं आपको बताती हूँ जेनेटिक कोड।
जेनेटिक कोड हिंदी में इनको कहते हैं आनुवांशिक, हिंदी में कहते हैं आनुवांशिक कूट, आनुवांशिक कूट कहते हैं। क्या होते हैं जेनेटिक कोड? पहली बात तो जेनेटिक कोड की खोज, डिस्कवरी ऑफ जेनेटिक कोड, इनकी खोज की थी नीरेनबर्ग और मैथाई ने। जेनेटिक कोड की खोज नीरेनबर्ग और मैथाई ने की थी और नीरेनबर्ग और मैथाई ने इसकी डिस्कवरी की थी। इसके लिए इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया था, नोबेल प्राइज। और नोबेल प्राइज साल के लास्ट में दिए जाते हैं अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में। पता होगा ना तुम्हें, अल-, अप-, ये अक्टूबर तक घोषणाएं हो जाती है ना, 10 दिसंबर को दिए जाते हैं नोबेल प्राइज अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में। अल्फ्रेड नोबेल ने अपनी पूरी संपत्ति दान कर दी थी और इसी की संपत्ति में से ही आज तक नोबेल प्राइज दिए जा रहे हैं। डायनामाइट का आविष्कार किया था अल्फ्रेड नोबेल ने, नोबेल प्राइज दिया और इस नोबेल प्राइज में हरगोविंद खुराना को भी शामिल किया गया था। हरगोविंद खुराना, इस हरगोविंद खुराना को भी शामिल किया गया। हरगोविंद खुराना ने वही जेनेटिक कोड के अंदर भूमिका अदा की थी, तो इसको भी इसके लिए नोबेल प्राइज में शामिल किया गया। अब देखो जेनेटिक कोड क्या होते हैं, जेनेटिक कोड की आवश्यकता कहाँ पर पड़ी? मैसेंजर आरएनए कोड के रूप में डीएनए से सूचना लाया था राइबोसोम तक, सूचना लाया था, उसके अकॉर्डिंग प्रोटीन बनाना शुरू होगा और प्रोटीन बनना बंद होगा। तो जेनेटिक कोड क्या होते हैं? मैसेंजर आरएनए के नाइट्रोजनी क्षारकों और प्रोटीन की अमीनो एसिड्स के बीच जो आनुवांशिक सूचनाओं का संबंध होता है उसी को ही क्या कहते हैं? आनुवांशिक कूट। ये थोड़ी टेक्निकल डेफिनेशन है, आप सिंपल याद रखो। मैसेंजर आरएनए और एमिनो एसिड्स के बीच जो भी सूचनाएं आदान प्रदान होती है ना, वो ही जेनेटिक कोड होता है। वापस सुन लो, मैसेंजर आरएनए के नाइट्रोजनी क्षारकों और प्रोटीन को बनाने वाली अमीनो एसिड्स के बीच जो भी आनुवंशिक सूचनाओं का संचरण होता है वो ही क्या कहलाता है? Genetic code. जेनेटिक कोड के अंदर कौन आते हैं? कोड। कोड या कूट या कोडॉन, यही बात है। कोड किसके बने होते हैं? कोड बने होते हैं मैसेंजर आरएनए के नाइट्रोजनी क्षारकों के। मैसेंजर आरएनए के नाइट्रोजनी क्षारक कौन से होते हैं? एडिनिन, ग्वानिन, यूरेसिल, थाइमिन के स्थान पर यूरेसिल क्षारक था ना, और एक साइटोसिन। ये मेरी बातें आपको समझ में तब आएंगी जब आपने पिछली क्लासेज को ध्यान से सुना होगा, पढ़ा होगा, रिवाइज किया होगा। मैंने आपको ये सब बताया था कि आरएनए में कौन से नाइट्रोजनी क्षारक होते हैं, तो अब मैंने बोला तो आपको तुरंत समझ में आना चाहिए। तुरंत समझ में उसको आएगा जिसने क्लासेज को पहले वाली को सीरियसली पढ़ा था। तो पहली बात तो सुनो, कोड किसके बने होते हैं? तो मैसेंजर आरएनए के नाइट्रोजनी क्षारकों से ही क्या बनते हैं? कोड।
अब जब आपको ये याद है कि आरएनए की नाइट्रोजनी क्षारकों से कोड बनेंगे, तो आपसे पूछे कि कोड में कौन से अक्षर काम में लिए जाते हैं, तो फिर आएगा या तो एडेनिन या गवानिन या यूरेसिल या साइटोसिन, थाइमिन नहीं आएगा, ये ध्यान रखना। कोड के अक्षरों में कौन शामिल नहीं है? थाइमिन। कौन शामिल है? तो ये चारों। टोटल कितने कोड होते हैं? टोटल कोड होते हैं चौसठ, सिक्सटी फोर। कोड की भी डेफिनेशन बता देती हूं मैं आपको। मैसेंजर आरएनए के जो चार नाइट्रोजनी क्षारक हैं उन्हीं से ही तो कोड बना है ना। तो एमआरएनए के चार नाइट्रोजनी क्षारकों का संयोजन, चार नाइट्रोजनी क्षारकों का कॉम्बिनेशन, चार नाइट्रोजनी क्षारकों का संयोजन ही क्या कहलाता है? कोड। एक कोड कितने नाइट्रोजनी क्षारकों से बनता है? तो एक कोड तीन नाइट्रोजनी क्षारकों से बनता है। तीन नाइट्रोजनी क्षारक मिलकर एक कोड बनाते हैं। टोटल कोड कितने होते हैं? चौसठ। चौसठ को भी दो भागों में बांटा गया है, एक तो सेंस कोड, एक नॉनसेंस कोड। सेंस कोड होता है स्टार्ट कोड और नॉनसेंस कोड होता है स्टॉप कोड। यदि डीएनए ने एयूजी लिख के दिया है, एयूजी, एडेनिन, यूरेसिल, गवानिन, यदि डीएनए ने एयूजी लिख के दिया है तो प्रोटीन बनाना क्या हो जाएगा? स्टार्ट। यदि डीएनए ने यूएए, यूएजी और यूजीए लिखकर दिया है तो प्रोटीन बनना क्या हो जाएगा? बंद। तो इसका मतलब यूएए, यूएजी, यूजीए कैसे कोड होते हैं? स्टॉप कोड। समझ गए? टोटल कोड कितने होते हैं? चौसठ। कोड जो है ये यूनिवर्सल होते हैं, सार्वत्रिक। Bacteria to elephant same code होते हैं। एक बैक्टीरिया से लेकर के अपने अंदर मनुष्य तक सेम कोड होते हैं सबके अंदर। और टोटल कितने होते हैं? चौसठ। ये ध्यान रखना, यूनिवर्सल है। Bacteria to elephant same code पाए जाते हैं। और स्टार्ट कोड कौन सा होता है? एयूजी। आपसे सिंपल पूछेंगे कि स्टार्ट कोड कौन सा है? एयूजी। अब पहले वाली परीक्षाएं नहीं रही है भाई, कोशिका की खोज याद कर लोगे और ये माइटोकॉन्ड्रिया ने एटीपी बनाया है, इनसे नंबर नहीं आएंगे। एग्जाम अब दिन ब दिन कंपटीशन बढ़ रहा है, तो थोड़ा सा कठिन पढ़ने की आदत डाल लो। ज्यादा पढ़ने से नुकसान नहीं होगा, कम पढ़ने से नुकसान होगा, ये ध्यान रखना। तो अब आपको समझने में दिक्कत भी हो रही है तो मैं चार बार समझाती हूँ, वीडियो को दोबारा से देखा करो, कोशिश किया करो। पढ़ोगे तो काम आएगा, तुम्हारे काम आएगा, मेरे तो काम आएगा नहीं, मेरे तो, मुझे तो सारी चीजें याद ही है ना। ये तो चौसठ में स्टार्ट कौन सा होता है? एयूजी।
अगर डीएनए ने एयूजी लिख के दिया तो प्रोटीन बनना स्टार्ट। यूएए, यूएजी, यूजीए ऐसा लिख के दिया तीनों में से कोई सा भी, तो प्रोटीन बनना क्या हो जाएगा? Stop. Full form uracil adenine adenine, uracil adenine guanine. Simple सी बात है, कोड के अंदर आरएनए के नाइट्रोजनी क्षारक होते हैं। आपसे पूछेंगे कोड किससे बने होते हैं? आरएनए के नाइट्रोजनी क्षारकों से बने होते हैं। आरएनए के नाइट्रोजनी क्षारक कौन से हैं? एडिनिन, गवानिन, यूरेसिल, साइटोसिन, बस। और मैसेंजर आरएनए कोड के रूप में सूचना लाया था, तो मैसेंजर आरएनए के नाइट्रोजनी क्षारक काम आते हैं। और टोटल कितने होंगे? चौसठ। किसने डिस्कवर किया था? नीरेनबर्ग और मैथाई ने। नोबेल प्राइज में हरगोविंद खुराना को भी शामिल किया गया था। वैसे हरगोविंद खुराना ने डीएनए पे भी काम किया है। और ये समझ ही गए आप कोड क्या होंगे, तो ये लिखी दी मैंने डेफिनेशन, चार नाइट्रोजनी क्षारकों का कॉम्बिनेशन। एक कोड कितने नाइट्रोजनी क्षारकों से बनता है? तो तीन से बनता है। तीन से कैसे बनता है? तो फॉर एग्जाम्पल आपके पास लिखा हुआ भी है। इतना आप समझ गए। अब इसके आगे अपन कल पढ़ते हैं, अभी अपने को सेल डिवीजन पढ़ना है, उसके बाद में अपनी सेल कंप्लीट हो जाएगी। नेक्स्ट टॉपिक अपन स्टार्ट करेंगे। मैं अपने अकॉर्डिंग तो पढ़ा ही रही हूँ, लेकिन आपकी भी कोई टॉपिक पढ़ने की इच्छा है, आप चाहो कि मैम इस टॉपिक को पहले करा दो, तो आप मुझे सजेस्ट कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में लिख देना, ठीक है। Thank you.